मेश राशी, करियर की तमाम समस्याएं आपकी दूर होंगी अगर आप प्रयास करते हैं तो जीवन में बड़ा अवसर करियर के मामले में प्राप्त होगा इस समय किसी यात्रा पर जाने के योग भी आपके बन रहे हैं थोड़ा सा समय निकाल करके अगर माता लक्षमी की पूजा करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा लाल और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है व्रिशब राशी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे करियर में इस समय आपको सफलता की प्राप्ती होगी अगर आप किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा सफेद और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 85 पृतिशत सबसे ज़्यादा भाग्य आपके साथ बना हुआ है मिथुन राशी स्वास्त का ध्यान आपने बनाए रखिएगा वाहन सावधानी से चलाएंगे देर शाम को आपको धन का लाब हो सकता है किसी निर्धन को अगर सफेद मिठाई का दान करें तो आपका दिन बेहतर होगा शुबरंग होगा हरा और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशक यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा करकराशी करियर में आपके लिए लाब के योग इस समय दिखाई दे रहे हैं मानसिक चिन्ताएं आपकी निश्चित रूप से समाप्त होंगी निर्रयों में अपने साबधानी बनाए रखियेगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा क्रीम और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा सिंग राशी स्वास्थ में आपके सुधार होता दिख रहा है स्थान परिवर्तन के संकेत दिखाई दे रहे हैं संपत्ति संबंधी समस्याएं आपकी हल होंगी माता लक्षमी की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा शुबरंग होगा नारंगी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 75 पृतिशत यानि उत्तम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कन्याराशी धन लाब के बड़े अच्छे योग आपके लिए दिख रहे हैं इस समय प्रयास करेंगे आपके रुके हुए काम पूरे होंगे दूसरों के काम में हो सकता है थोड़ा व्यस्त आप इस समय रहें अगर किसी निर्धन व्यक्ति को धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा धानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है असी प्रतिशक बहुत अच्छा भाग्य आपके साथ बना हुआ है तो लाराशी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस समय चोट की चपेट में आ सकते हैं चोट चपेट से बचाव करिए वाणी और क्रोध पर नियंत्रण बनाए रखिए शाम को आपको धन लाब का योग दिखाई दे रहा है अगर आप किसी निर्धन व्यक्ति को सफेद मिठाई का दान करें तो आपके दिन की मुश्किले हल हो जाएंगे शुबरंग होगा सिल्वर यानि चान्दी जैसा रंग और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशक यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाब होगा व्रिश्यक राशी धन की स्थिती आपकी कुल मिला कर ठीक रहेगी संपत्ति की तमाम समस्याएं आपकी हल होंगी लेकिन परिवार में किसी तरह का विवाद ना हो इसका थोड़ा ध्यान रखियेगा अगर किसी निर्धन व्यक्ति को आप धन का दान कर दें तो आपके दिन की मुश्किले कम हो जाएंगी शुबरंग होगा गुलाबी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशक यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है धनुराशी विवाह के मामले में आपको सफलता मिलेगी स्थान परिवर्तन अगर करते हैं तो वो शुब होगा करियर में आपके लिए लाब के योग बने हुए हैं खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा पीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशक यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है मकर राशी काम का दबाव आपके लिए कम होगा धन लाब के अच्छे योग आपके लिए बने हुए हैं परिवार में शान्ती आएगी चीजे बेहतर होंगी किसी निर्धन को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा शुबरंग होगा अस्मानी और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशत यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है कुम्बराशी स्वास्थ का अभी भी ध्यान बनाए रखें काम टालने से जहां तक संभव हो बचाव करें करियर में इस समय आपको नया अवसर मिल सकता है अगर आप सफेद मिठाई का दान करें तो दिन की मुश्किले कम हो जाएंगे शुबरंग होगा नीला और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है 65 पृतिशत यानि जितनी मेहनत करेंगे उतना ही आपको लाव होगा मीन राशी स्वास्थ को ले करके चिन्ताएं दूर होंगी नौकरी कारोबार में आपको सफलता मिलेगी लेकिन इस समय वाहन सावधानी से चलाईएगा वाहन चलाने में सावधानी रखिएगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर हो जाएगा शुबरंग जिसका प्रियोग करेंगे वो होगा बसंती और भाग्य का मीटर आपको नंबर दे रहा है सत्तर पृतिशक यानि मध्यम भाग्य आपके साथ बना हुआ है